रानीपुर गांव में रामप्रसाद अपनी पत्नी कमला और बेटी शालू के साथ रहता है। रामप्रसाद गांव के जमींदार के घर में काम करता था। इस तरह उसका गुजारा चलता था। रामप्रसाद दिन भर जमींदार के खेतों में काम करता और शाम को जो कुछ भी वहां से मिलता वो अपने परिवार के साथ मिल बांटकर खा लेता था। जमींदार बहुत ही लालची और घमंडी इंसान था। वो अपने यहाँ काम करने वालों के साथ कभी भी अच्छा व्यवहार नहीं करता था। किसी की तबीयत खराब हो तो भी वो उससे काम करवाता था। सर्दियां भी शुरू हो गई थी और कुछ समय बाद नया साल भी आने वाला था। रामप्रसाद को कभी-कभी रात को खेतों में चौकीदारी के लिए सोना पड़ता था। रामप्रसाद के पास पहनने के लिए गर्म कपड़े नहीं थे, जिस वजह से एक बार रामप्रसाद को बहुत तेज बुखार आ गया था। तो वो उस दिन काम पर नहीं गया, तो जमींदार ने अपने एक आदमी को उसको बुलाने भेजा। मन मारकर रामप्रसाद को जमींदार के घर आना पड़ता है। रामप्रसाद को देखकर जमींदार कहता है,
अरे भाई यू कहा नाटक लगा रखो है, आज काम पे क्यों ना आया हो तू?
मालिक, आज मुझे बुखार है, आने की हिम्मत नहीं हो रही थी।
या देखो, या बुखार है और आने की हिम्मत ना हो रही आकी। ये काम कौन करेगा? मुफ्त की रोटियां खाने को चाहिए का?
नहीं नहीं मालिक, सच में हालत नहीं थी आज काम पर आने की।
देख भैया राम प्रसाद, मो कोई नाटक नो चाहिए। मैंने यहाँ कोई धर्मशाला ना खोल के राखी है, जिसका जब मन करे आ जा और जिसका जब मन करे चला जा।
मैं सच कह रहा हूँ मालिक। नहीं नहीं मालिक, सच में।
चुपचाप काम पे लग जा, मो ना सुननी कुछ भी।
रामप्रसाद जमींदार को बहुत बार समझाने की कोशिश करता है, पर जमींदार उसकी एक भी नहीं सुनता है। रामप्रसाद बुखार तेज होने की वजह से ठीक से खड़ा भी नहीं हो रहा था, पर जमींदार के आगे उसकी एक न चली। रामप्रसाद को काम करने खेतों पर जाना पड़ा। खेतों पर काम करने की वजह से और कोई इलाज नहीं मिलने की वजह से रामप्रसाद की तबीयत बहुत ही खराब हो गई और एक दिन खेतों पर काम करते करते रामप्रसाद की मृत्यु हो गई। जमींदार को अब लोगों की वजह से उसकी पत्नी कमला को अपने यहाँ काम पर रखना पड़ा। जमींदार बिल्कुल भी नहीं चाहता था कि वो कमला को काम पर रखे, पर मजबूरन उसे उसको अपने घर पर काम पर रखना पड़ा।
कमला अब जमींदार के घर में नौकरानी का काम करती थी। जमींदार दिन भर उससे घर का सारा काम करवाता, एक मिनट भी आराम नहीं करने देता था। कमला काम पर जाती थी तो उसकी बेटी शालू घर पर अकेली रह जाती थी। शालू अभी छोटी थी, जिस वजह से अकेले उसको घर में डर लगता था। इसलिए एक दिन कमला शालू को भी जमींदार के घर ले गई। वहां जाकर वो शालू से कहती है, देख शालू, तू यहाँ आराम से बैठ, मैं घर का काम करके आती हूँ, तू यहाँ वहां मत जाना कहीं भी। ठीक है माँ, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। कमला वहां से चली जाती है। शालू को समझ नहीं आ रहा था कि वो कहाँ बैठे, तो वो इधर उधर घूमकर अपने बैठने के लिए जगह ढूंढने लगी। जगह ढूंढते ढूंढते उसको जमींदार की बेटी का कमरा दिखा, जहां बहुत सारे खिलौने रखे थे। शालू ने कभी भी इतने सारे खिलौने नहीं देखे थे, तो वो जमींदार की बेटी के कमरे में चली गई और वहां जाकर उसके खिलौनों को निहारने लगी और कहती है, आहा, कितने सारे खिलौने हैं, और वो गुड़िया, वो तो बिल्कुल असली लग रही है। ऐसा कहकर शालू उस गुड़िया की तरफ जाती है कि तभी वहां जमींदार की बेटी संध्या आ गई और शालू को अपने कमरे में देखकर चिल्लाती है,
कौन हो तुम? और तुम यहाँ मेरे कमरे में क्या कर रही हो? मम्मी पापा, जल्दी आओ ना।
ऐसा कहकर वो अपनी माँ और पिता को आवाज लगाती है। उसकी आवाज सुनकर जमींदार आता है और उसके चिल्लाने की वजह पूछता है।
हाँ बेटी संध्या, काई को चिल्ला रही है, कहा होगो?
तब अपने पिता को देखकर संध्या कहती है।
देखिए ना पापा, पता नहीं कौन है ये। ये यहाँ मेरे कमरे में मेरी गुड़िया को छेड़ रही थी। इसने मेरी गुड़िया गंदी कर दी।
संध्या की बात सुनकर शालू कहती है, नहीं नहीं, मैंने तुम्हारी गुड़िया नहीं छुई है, मैं तो बस देखने के लिए तुम्हारी गुड़िया के पास आई थी। मैंने तुम्हारी गुड़िया को नहीं छुआ है और ना ही गंदा किया है।
कौन है तू और यहाँ कैसे आई मेरे घर में?
उन लोगों की बहस सुनकर कमला जल्दी जल्दी वहां आती है और कहती है, मालिक, ये मेरी बेटी है शालू, वो ये अभी छोटी है ना, इसलिए घर पर अकेले डर जाती है, इसलिए आज मैं इसको भी अपने साथ लेकर आ गई।
अरे तुम्हें मना करो ना मैंने, अपने बच्चे ने लेके यहाँ मत आया करो, अपने बच्चे ने लेके आ जाओ तुम। एक तुम ही बहुत ऊपर मेरे बोझ, एक तो ये तुम्हारी बेटी। इन्हें ये बोले कोने में अपने कान पे चुप लगा के बैठ जा, यहाँ वहाँ ना घूमे।
कमला शालू को एक कोने में बिठाकर काम करने चली जाती है। काम करके वो लोग घर चले जाते हैं। रास्ते में वो लोग जब घर जा रहे थे तो वहां सड़क पर एक आदमी लॉटरी की टिकट बेच रहा था। शालू अपनी माँ से कहती है, मामा, हम लोग भी लॉटरी ले लेते हैं ना? नहीं बेटा, हम लोग क्या करेंगे लॉटरी लेकर, हमारी किस्मत इतनी अच्छी कहाँ है जो हमारी ही लॉटरी निकल जाए। कोई बात नहीं माँ, ले लो ना एक लॉटरी का टिकट, क्या पता इस बार हमारी ही लॉटरी निकल जाए।
शालू के इतना कहने पर कमला लॉटरी का एक टिकट खरीद लेती है। उस लॉटरी का परिणाम नए साल के दिन आना था। 31 दिसंबर को शालू अपनी माँ के साथ फिर से जमींदार के घर जाती है। वहाँ आज जमींदार की बेटी ने नए साल की पार्टी रखी थी अपने कुछ दोस्तों के साथ। शालू देखती है कि जमींदार की बेटी संध्या अपने दोस्तों के साथ मिलकर केक काटती है, जिसे देखकर शालू अपनी माँ से कहती है, मामा, मुझे भी केक खाना है। रुक ना बेटा, पहले इन लोगों को खाने दे, जब बच जाएगा तो ये लोग हमें दे देंगे, तू चुपचाप खड़ी रह। ऐसा कहकर दोनों माँ बेटी चुपचाप उन लोगों को देखती है। जब वो लोग केक खा लेते हैं तो संध्या वो बचा हुआ केक अपने कुत्ते को खाने को दे देती है, जिसे देखकर शालू अपनी माँ से कहती है, क्या माँ, इन लोगों ने तो बचे हुए केक में से हमें कुछ भी नहीं दिया है, कुत्ते को पूरा केक दे दिया और हमें एक टुकड़ा तक नहीं दिया। ये लोग हम लोगों के साथ ऐसा क्यों करते हैं माँ? ऐसा कहकर शालू रोने लगती है। तब कमला अपनी बेटी को चुप कराती है और फिर से घर के काम में लग जाती है। जब पूरा काम खत्म हो जाता है तो वो बचा हुआ थोड़ा सा खाना लेकर वहाँ से घर के लिए चले जाते हैं। घर पहुंचकर वो लोग वो खाना खाकर रात को घर के बाहर बैठ जाते हैं। उनकी गली में सब लोग नए साल के लिए बम और पटाखे जला रहे थे, जिसे देखकर शालू कहती है, मामा, मुझे भी पटाखे जलाने हैं, मुझे भी लाकर दो ना। बेटा, हमारे पास इतने पैसे नहीं है कि हम ढंग से खाना खा सके, फिर पटाखे कहाँ से लाएँगे? मेरे पास होते तो बेटी मैं जरूर लेकर आती तुम्हारे लिए। ठीक है माँ, तो क्या मैं गली में जाऊँ बच्चों के साथ पटाखे जलाने? ठीक है, जा। शालू अपनी माँ से पूछकर गली में बच्चों के साथ पटाखे जलाने चली जाती है। वहां उसके पड़ोस का एक लड़का पटाखे जला रहा था, तो वो उससे कहती है, मुझे भी अपने साथ पटाखा जलाने दो ना।
नहीं, मैं क्यों दूं तुमको अपने पटाखे जलाने के लिए? तुम अपने पटाखे जलाओ।
मेरे पास पटाखे नहीं है।
तो जाकर अपनी माँ को बोलो ना, वो खरीद कर दे तुम्हें। जाओ यहाँ से, वरना मैं अपनी माँ को बोलकर तुम्हारी पिटाई करवा दूंगा।
लड़के की ऐसी बात सुनकर शालू को बहुत ही दुख होता है और उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। तब वो अपनी माँ के पास जाकर कहती है, माँ, माँ, हम लोग क्यों और लोगों जैसे नहीं हैं? हमारे पास पैसे क्यों नहीं है माँ? सब लोग हमको नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। देखो ना, कोई भी मुझे अपने साथ पटाखे नहीं जलाने दे रहा है। भगवान ने हमें गरीब क्यों बनाया माँ? ऐसा कहकर शालू जोर जोर से रोने लगती है। शालू को रोता देखकर कमला कहती है, रो मत मेरी बच्ची, भगवान जो करता है सब अच्छे के लिए ही करता है। आज मेरे पास तुझे देने के लिए पटाखे नहीं है, पर तू देखना, मैं और मेहनत करूँगी और तुझे अगले साल, नए साल के दिन नए कपड़े, केक और पटाखे सब दिलाऊँगी। तो चिंता मत कर, सब ठीक हो जाएगा। भगवान इतना भी कठोर नहीं हो सकता। और कमला अपनी बेटी के आँसू पोंछकर उसको गले लगा लेती है। अगले दिन नया साल आ जाता है। शालू अपनी माँ को नए साल की शुभकामनाएँ देती है। उसके बाद दोनों माँ बेटी मंदिर जाते हैं। उसके बाद कमला काम करने जमींदार के घर जाती है और शालू भी आज कमला के साथ जाती है। वहाँ जाकर शालू एक कोने में बैठ जाती है। तभी वहाँ जमींदार की बेटी संध्या आती है और शालू को वहाँ बैठा देखकर उसको कहती है।
अरे, तू यहाँ बैठकर आराम कर रही है, ये ले मेरे जूते पॉलिश कर।
ऐसा कहकर वो शालू को अपने स्कूल के जूते पॉलिश करने को दे देती है। शालू ने इससे पहले कभी भी जूते पॉलिश नहीं किए थे तो वो कोशिश करती है जूते पॉलिश करने की, पर उससे सही से नहीं हो रहे थे तो उसको देखकर संध्या कहती है।
अरे, तुमको तो पॉलिश करना भी नहीं आता, ऐसे कौन पॉलिश करता है?
ऐसा कहकर वो शालू को एक ज़ोर का चांटा मार देती है। चांटा इतनी ज़ोर से लगा कि शालू के गाल पर संध्या के हाथ की उंगलियाँ छप गई। शालू ज़ोर से रोने लगी, पर चुपचाप जूते पॉलिश करने लगी। शालू को चांटा मारने के बाद संध्या सोफे पर बैठकर न्यूज़पेपर देखने लगी और पास में बैठे अपने पिता से बोली,
पापा, आपको पता है आज लॉटरी नंबर 9876 को 15 लाख का इनाम मिला है। मैंने बोला था ना आपको खरीद लो, पर आपने नहीं खरीदा ना। अब देखो वही नंबर की लॉटरी निकली है।
पास में जूते पॉलिश कर रही शालू तुरंत जूते पॉलिश को छोड़कर अपने घर की तरफ़ भागती है। उसको भागते हुए देखकर संध्या चिल्लाती हुई कहती है,
अरे ओए, काम को बीच में छोड़कर कहाँ भागकर जा रही है? रुक जा, ठहर जा, आना तू कल, तब बताऊँगी तुझको मैं।
उधर शालू भागकर सीधे अपने घर जाती है और वहाँ जाकर अपनी लॉटरी के टिकट का नंबर देखती है। तो नंबर देखकर वो बहुत ही खुश हो जाती है, क्योंकि ये उसी नंबर की टिकट थी जिस नंबर की आज लॉटरी निकली थी। वो खुशी से उछलती कूदती हुई जमींदार के घर जाती है और अपनी माँ को आवाज़ लगाती है, माँ माँ, जल्दी आओ माँ। संध्या शालू को देखकर गुस्से से उसकी तरफ़ जाती है और फिर से उसको चांटा मारने के लिए अपना हाथ उठाती है, पर इस बार शालू संध्या का हाथ पकड़ लेती है। शालू की आवाज़ सुनकर कमला भी वहाँ आ जाती है। अपनी माँ को देखकर शालू कहती है, माँ माँ, अब तुमको इन बेकार और घटिया लोगों के यहाँ काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
ए लड़की, तेरा का दिमाग खराब है, कहा बोल रही है? ए कमला, लगे है कि लड़की का दिमाग खराब हो गयो लगे।
शालू, तू ऐसे क्यों बोल रही है? माफ़ी मांग मालिक से। ऐसा कहकर कमला जमींदार के आगे हाथ जोड़कर खड़ी हो जाती है और कहती है, मालिक माफ़ कर दो, बच्ची है अभी, मैं माफ़ी मांगती हूँ शालू की तरफ़ से।
हमें माफ़ी मांगने की कोई ज़रूरत नहीं है माँ। देखो ना, हमारी पंद्रह लाख की लॉटरी निकल गई है। भगवान ने हमारी सुन ली है। अब हम भी गरीब नहीं रहे। उसके बाद वो जमींदार और उसकी बेटी संध्या को कहती है, देखो, तुम लोगों को अपने पैसे पर बड़ा घमंड था ना? अब हमारे पास भी खूब पैसा आ गया है। भगवान ने सबको एक समान बनाया है, ना कोई अमीर ना कोई गरीब। ये तो तुम जैसे लोगों की सोच है। कब किसका समय बदल जाए क्या पता, इसलिए सबको इज्जत देनी चाहिए। अब देखो, हमारे पास भी पैसों की कोई कमी नहीं रही। ऐसा कहकर शालू अपनी माँ को लेकर वहां से चली जाती है। लॉटरी के नाम के पैसों से उसकी माँ ने एक घर खरीद लिया और अपनी बेटी शालू के लिए नए कपड़े, केक और पटाखे खरीदे, क्योंकि उनका नया साल तो आज ही शुरू हुआ था। अब उनके गरीबी और दुख के दिन भी खत्म हो गए हैं। शालू ने नए कपड़े पहनकर केक काटा और बचा हुआ केक उसकी माँ ने गरीब बच्चों में बांट दिया। शालू ने उन गरीब बच्चों के साथ मिलकर पटाखे जलाए और अपना नया साल मनाया। मानवी एक छोटे से शहर की लड़की थी। उसका जीवन बहुत ही गरीबी में बीता। उसके परिवार में उसके माता पिता और एक भाई था। उसके पिताजी अक्सर बीमार रहते थे और माँ अनपढ़ होने की वजह से कहीं काम पर नहीं जाती थी। मानवी पढ़ाई में बहुत होशियार थी और उसका भाई भी। मैथमेटिक्स के सवाल वो चुटकियों में हल कर देती थी। जैसे ही उसने अपनी बारहवीं खत्म की, उसके पिताजी की तबीयत और भी ज्यादा खराब रहने लगी, इसलिए मानवी कहीं ना कहीं जॉब की तलाश में लगी रहती। एक दिन वो अपने दोस्त के पास जाती है। बहुत दिनों बाद आई हो मानवी, तू तो मुझे बिल्कुल ही भूल गई। ऐसा नहीं है यार, मैं किसी को नहीं भूली हूँ, बस घर के हालात बहुत बिगड़े हुए हैं। कहीं ना कहीं नौकरी की तलाश में लगी हुई हूँ। मुझे कोई ऐसी नौकरी चाहिए जो सुबह और शाम पार्ट टाइम ही हो, पर मिल जाए। बाबा की तबीयत बहुत खराब रहती है, इसलिए उनकी देखभाल भी करनी है। यार ऐसी जॉब कहाँ होती है, सभी नाइन टू फाइव की ही जॉब होती है। अब तुम क्या कोई काम वाली हो जो सुबह शाम किसी के घर में काम करके आ जाओ? कोमल ने तो मजाक में ही कहा था, किंतु मानवी को ये बात जंच जाती है। वो घर जाते समय एक अखबार खरीद लेती है और उसमें नौकरी के जितने भी इश्तेहार आए हुए थे वो उन पर गोला लगा लेती है। अगले दिन वो तैयार होकर एक घर पर इंटरव्यू के लिए जाती है। हम्म, मानवी नाम है तुम्हारा, अच्छा, और बारहवीं पास हो। चलो ये तो अच्छी बात है कि तुम पढ़ी लिखी भी हो। देखो मेरे घर में सुबह सभी जाने वाले होते हैं, इसलिए तुम्हें सुबह जल्दी आना होगा और सारा काम नौ बजे तक खत्म करना होगा। और दोपहर को अगर तुम आ सकती हो तो मेरे बच्चे दोपहर को स्कूल से आएंगे। जब तक मैं ऑफिस से ना आ जाऊं तब तक तुम्हें उनका ख्याल रखना होगा और शाम का खाना और काम भी करना होगा। ठीक है, मैं ये कर लूंगी, लेकिन आप मुझे बताएंगे कि सैलरी कितनी होगी?
दस हज़ार रुपये महीना दूँगी और ईमानदारी सबसे ऊपर रखना। कोई भी चीज़ घर की इधर उधर नहीं होनी चाहिए। वैसे तो थोड़ी ही दिनों की बात है, मेरे पास जो नौकरानी थी वो दो तीन महीने के लिए छुट्टी पर गई है। उसके आने पर हो सकता है मैं तुम्हें जॉब पर रखूँ या ना रखूँ। अगर तुम्हारा काम अच्छा हुआ तो मैं तुम्हें परमानेंट भी रख सकती हूँ। मानवी गहरी सांस लेती है और इस जॉब के लिए हाँ कह देती है। घर आकर वो अपनी माँ को बताती है कि उसे एक जगह नौकरी मिल गई है, पर वो ये नहीं बताती है कि किसी के घर में काम करने के लिए जाएगी।
अरे दीदी, आप जॉब पर चली जाओगी तो मुझे कौन पढ़ाएगा?
अरे रात को तो मैं घर पर ही हूँ ना, मैं पढ़ा दूँगी, तू टेंशन मत ले। और माँ, बाबा को हम लोग इलाज के लिए हॉस्पिटल लेकर जाएँगे, बस थोड़े दिन की बात है, फिर सब ठीक हो जाएगा। अगले दिन सुबह मानवी तैयार होकर काम पर निकल जाती है। सुबह सुबह वो जाकर सबके लिए नाश्ता बनाती है और फिर सबके टिफिन पैक करके देती है। उसके बाद वो जल्दी जल्दी सारे घर का काम खत्म करती है। नौ बजे तक सारा काम खत्म हो जाता है। मालकिन खुश हो जाती है कि ये बहुत अच्छे से काम कर रही है। फिर वो मानवी को चाबी दे देती है और दोपहर को आने का बोल देती है। मानवी दोपहर को ढाई बजे बच्चों को लेते हुए सीधा घर आती है और उन्हें खाना पीना खिलाकर वो शाम का काम खत्म करती है और सबके लिए खाना बनाती है। मालकिन और उसके हस्बैंड जब आते हैं तो वो मानवी का काम देखकर खुश हो जाते हैं और उसके हाथ का खाना भी उन्हें बहुत टेस्टी लगता है। और जब मानवी जाने लगती है, काम तो तुमने बहुत अच्छा किया है, अगर इसी तरह काम करती रही तो हो सकता है मैं दूसरी नौकरानी को यहाँ ना रखूँ। मानवी मुस्कुराकर चली जाती है। एक दो दिन बाद संडे होता है। मानवी जब वहां पहुंचती है तो उसकी मालकिन किसी हिसाब किताब में कोई गड़बड़ी को लेकर अपने हस्बैंड से बात कर रही थी। मैं बार बार कई बार चेक कर चुकी हूँ, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि गलती कहाँ हुई है। कंपनी वालों को जवाब देना भारी पड़ रहा है।
ध्यान से देखो देखो कंपनी वाले ये काम किसी रिस्पॉन्सिबल आदमी को ही सौंपते हैं। तुम इतने सालों से उनके साथ काम कर रही हो, जरा सी चूक से तुम्हारी इमेज खराब हो सकती है, इसीलिए ध्यान से देखो।
तभी मानवी चाय बनाकर ले आती है और वो अपनी मालकिन को परेशान होता हुआ देखकर बोलती है, मैम मैं सुबह से देख रही हूँ आप काफ़ी परेशान हैं। हाँ मैं बहुत परेशान हूँ, मेरे ऑफिस के कुछ खर्चों का हिसाब सही से नहीं बैठ रहा। मैम अगर आप कहें तो क्या मैं एक बारी देख सकती हूँ? वो दोनों हस्बैंड वाइफ हैरान होकर मानवी की तरफ देखते हैं कि हम लोग इतने पढ़े लिखे होकर हिसाब नहीं कर पा रहे, भला वो बारहवीं पास कैसे कर पाएगी। <laughs> बहुत बड़ा हिसाब है, मैं नहीं कर पा रही, तुम कैसे कर पाओगी? पर एक बार ट्राई करने में क्या जाता है। उसकी मालकिन अपना सारा हिसाब मानवी को दे देती है। मानवी बड़े ध्यान से सारी चीजों को देखती है और आखिर में वो अपनी मालकिन को बताती है कि यहाँ पर गड़बड़ हो रही है। और जब उसकी मालकिन उस चीज को देखती है तो हैरान हो जाती है कि वो उसकी नजरों से कैसे निकल गई। ब्रिलियंट, कैसे किया तुमने ये सब? मानवी इतनी इंटेलिजेंट होकर तुम यहाँ झाड़ू पोछा कर रही हो।
मानवी फिर उसे बताती है कि उसका मैथमेटिक्स बहुत अच्छा है। घर के हालात ऐसे हैं, इसलिए आगे पढ़ाई नहीं कर पाई और आपके यहाँ जॉब कर रही हूँ। मालकिन और उसका हस्बैंड दोनों इम्प्रेस हो जाते हैं। फिर वो अपने बच्चों को पढ़ाने की ज़िम्मेदारी भी मानवी को दे देते हैं और उसकी सैलरी भी बढ़ा देते हैं। दो महीने बाद पुरानी नौकरानी वापस आती है तो मालकिन उसे भी रख लेती है और मानवी को बच्चों की पढ़ाई और खाना बनाने के लिए रख लेती है। पहली नौकरानी का नाम मंजू था। वो मानवी से खार खाने लगी। मैं अभी काम वाली हूँ और ये भी काम वाली है, पर मालकिन इसको कितना भाव देती है। हम्म इसकी तो जल्द से जल्द छुट्टी करानी पड़ेगी। अगले दिन मालकिन के भाई का बेटा अमित अपनी बुआ से मिलने के लिए आता है। वो कुछ पेपर से लेकर आया था।
बुआ जी, मैंने आपको बताया था ना कि ये वाली प्रॉब्लम हो रही है, समझ नहीं आ रहा, सारा हिसाब गड़बड़ है, जिस वजह से पिताजी मुझे डांट रहे हैं। फिर मुझे आपका ख्याल आया कि आपसे इंटेलिजेंट तो और कोई है ही नहीं हिसाब में।
नहीं भाई, अब इस घर में मेरे से भी ज़्यादा इंटेलिजेंट और है, जिसने मेरे हिसाब को सही किया था। अमित हैरान होकर अपनी बुआ की तरफ़ देखता है।
आपसे इंटेलिजेंट हो ही नहीं सकता।
तभी मालकिन मानवी को बुलाती है और उसे अमन के लाए हुए कागज़ पकड़ाती है। मानवी, मेरे भैया की कपड़ों की दुकान है और ये उनका हिसाब है, जो कि अमित संभालता है और इससे कुछ गड़बड़ हो गई है। अगर तुम गलती ढूंढ कर निकाल दो तो मैं सच कहती हूँ, आगे की पढ़ाई की तुम्हारी सारी ज़िम्मेदारी मैं खुद ले लूँगी। मानवी पेपर ले लेती है और उसके बाद वहीं बैठकर उसे ध्यान से देखती है और सारा हिसाब दूसरे पेपर पर उतार कर अमित के हाथ में पेपर पकड़ा देती है। अमित हैरान हो जाता है, जो हिसाब उसके पिताजी ने बताया था वही हिसाब मानवी ने कागज़ पर उतार दिया था। क्या कहा था मैंने तुमसे कि ये बहुत ही इंटेलिजेंट लड़की है और मेरे से भी ज़्यादा।
मान गया बुआ, सच में जो हिसाब मैं दो दिन से नहीं लगा पा रहा था, इसने चुटकी में लगा दिया।
चलो भाई मानवी, तुमने हिसाब निकाल दिया है, अब मैं भी अपना वादा निभाऊँगी। तुम्हें आगे की पढ़ाई करनी होगी। तुम इतनी इंटेलिजेंट हो, कहाँ काम वाली बनकर घूम रही हो? आज से तुम बच्चों को पढ़ाओगी और अपनी पढ़ाई भी करोगी। मैं पत्राचार में तुम्हें एडमिशन दिलवा देती हूँ। Thank you so much ma'am, मैं भी यही चाहती थी कि मैं अपनी पढ़ाई पूरी कर लूँ। अब मानवी अपनी पढ़ाई भी शुरू कर देती है, अपने भाई को भी पढ़ाती और वहाँ मालकिन के घर में बच्चों को भी। देखते ही देखते तीन साल निकल जाते हैं और मानवी अपना ग्रेजुएशन पूरा कर लेती है। बहुत बहुत मुबारक हो मानवी, तुमने अपना ग्रेजुएशन पूरा कर लिया। सुनो, मेरे भाई को एक अकाउंटेंट की ज़रूरत है और मैंने उन्हें बोल दिया है कि तुमसे अच्छा हिसाब कोई और नहीं कर सकता, इसलिए तुम्हारी वहाँ पर जॉब लगवा रही हूँ। दिल लगाकर काम करना। आप बहुत अच्छी हो, आपकी वजह से ही मैं अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ पाई हूँ।
बस दिल लगाकर काम करना। मेरे भैया थोड़े गुस्से वाले आदमी हैं, अगर कोई बात कह दे तो दिल पर मत लगाना। मानवी की इतनी जल्दी जल्दी तरक्की होती है, वो देखकर मंजू को जलन हो जाती है और वो उसी दिन सोचती है कि मुझे कुछ ना कुछ करके इसको मालकिन की नज़रों से गिराना है। शाम को मालकिन को कहीं जाना था, इसलिए मंजू जल्दी से उसका हार उठाकर मानवी के बैग में डाल देती है। हार ना मिलने की वजह से मालकिन बहुत परेशान होती है और फिर समझ नहीं आ रहा, अभी यहीं टेबल पर रखा था।
ध्यान से देखो, यहीं कहीं गिर गया होगा।
तभी मंजू पानी का गिलास लेकर अंदर आती है और मालकिन मंजू से पूछती है तो मंजू कहती है कि उसने थोड़ी देर पहले मानवी को यहाँ देखा था। मालकिन को यकीन तो नहीं होता, लेकिन वो मानवी को बुला लेती है और जब उसके बैग की तलाशी लेती है तो हार उसी में मिलता है। नहीं नहीं मैम, मैंने चोरी नहीं की, आप मुझे जानती हो, मैं इतने सालों से यहाँ काम कर रही हूँ, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। सच सच बताओ मानवी, कहीं ऐसा तो नहीं है कि कल से तुम दूसरी जगह पर जॉब करने के लिए जाने वाली थी, तो तुमने यहाँ एक मोटा हाथ मारने की सोची? और मानवी थी कि लगातार रोई जा रही थी। तभी मालकिन का हस्बैंड उससे बोलता है कि नहीं, मुझे मानवी के ऊपर बिल्कुल शक नहीं है, वो ऐसा काम कर ही नहीं सकती, जरूर कोई और बात है। मानवी रोते रोते घर चली जाती है। अगले दिन वो काम पर नहीं आती। मालकिन घर पर ही होती है कि तभी उसे बालकनी से खुसुर फुसुर की आवाज सुनाई देती है। वो ध्यान से पर्दे के पीछे जाकर सुनती है तो मंजू किसी को फोन पर बता रही थी। <laughs> पता है कैसे मुंह लटका कर गई है यहाँ से, मैडम की कोई चीज चोरी भी नहीं हुई और देखो मैंने कैसे उसे भी यहाँ से निकलवा दिया, सांप भी मर गया और लाठी भी नहीं टूटी। ये सुनकर मालकिन को बहुत बुरा लगता है और वो मंजू को रंगे हाथों पकड़ लेती है। फिर मंजू बताती है कि वो मानवी से जलने लगी थी, इसलिए उसे झूठी चोरी के इल्जाम में डलवा दिया।
देखा, मैंने कहा था ना कि मानवी ऐसा काम नहीं कर सकती, खामखा उसके आगे शर्मिंदा हो गए।
अगले दिन मालकिन मानवी के घर जाकर उससे सॉरी बोलती है और मानवी के माता पिता से बोलती है कि अब मानवी मेरे भाई के यहाँ पर जॉब नहीं करेगी, बल्कि वो उनके घर की बहू बनकर जाएगी, क्योंकि मेरे भतीजे ने मानवी के बारे में अपने घर पर बता दिया है। वो लोग मानवी को अपने घर की बहू बनाना चाहते हैं। ये सुनकर मानवी के घर वाले खुश हो जाते हैं। कुछ दिन बाद मालकिन अपने भाई की फैमिली के साथ मानवी के घर आती है और रीति रिवाज के साथ अमित की सगाई मानवी से कर देती है और कुछ दिन बाद ही मानवी की शादी अमित से हो जाती है। इस तरह मेहनत और लगन से मानवी आगे बढ़ते हुए एक अच्छी जिंदगी जीती है और अपने परिवार का भी बहुत साथ देती है।